Hello my dear students, welcome back to Magnet Brains, एक ऐसा चैनल जहां पे आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक free of cost quality education provide कराई जाती है। इतना ही नहीं, अगर आप चाहते हैं कि आपको स्टेट बोर्ड भी पढ़ाया जाए तो Magnet Brains हिंदी आपको स्टेट बोर्ड भी पढ़ाता है, जहां पर आपको इतना मतलब हिंदी में अगर आप चाहें तो Delhi board, Rajasthan board, UP board, Bihar board, ये सारे बोर्ड कवर कराएंगे Magnet Brains हिंदी पर, पर याद रखिएगा। इसके अलावा अगर आपको नोट्स चाहिए, बुक्स चाहिए तो वो भी अवेलेबल हैं, ई बुक्स और E-Notes, जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी दे दी गई है, तो फटाफट से चेक कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की क्लास के साथ। आज हम पढ़ रहे हैं class 5th का चैप्टर नंबर 6, जो हम ऑलरेडी स्टार्ट कर चुके हैं प्रीवियस क्लास में। Okay, so like I told you, every drop counts का क्या मतलब होता है, जिसमें हम क्या पढ़ रहे हैं, importance of water, importance of water. और आज का क्या टॉपिक है, discuss और the story today. अब इसमें क्या पढ़ने वाले हैं, discuss में हम discuss करने वाले हैं कि कैसे लोगों के घरों तक पानी पहुंचता है, है ना। हमारे घर में नल तो लगे हैं, नल से पानी भी आता है, पर वो नल में पानी कहाँ से आता है, ये चीज़ें हम आज पढ़ेंगे। The story today में हम कुछ बच्चों की स्टोरीज में पढ़ेंगे। देखो आपकी तरह भी कोई छोटे-छोटे स्टूडेंट्स हैं, उनकी स्टोरी पढ़ेंगे जो हमें ये बताना चाहते हैं कि उनके, उनके यहाँ पे पानी कैसे आता है, ठीक है। और एक बार हम एक बार थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं कि लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था, क्योंकि हम काफ़ी कुछ इस चैप्टर का ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। अब तो ये चैप्टर जो है कुछ कुछ टॉपिक्स बचे हुए हैं, फिर ये चैप्टर खत्म हो जाएगा, पर मैक्सिमम टॉपिक्स हम कवर कर चुके हैं। जैसे कि लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था customs related to water. Customs यानी कि कोई भी तरह के त्यौहार, कोई भी तरह के रीति रिवाज जो वाटर से जुड़े हुए होते हैं, जिसमें हमने देखा था कि अगर कोई नई ब्राइड दुल्हन आती है किसी के घर तो वो क्या करती है, पानी की पूजा करती है। ये चीज़ हमने देखी थी, है ना। जैसे आज के टाइम पे कि हमारे घर के पास कुआं नहीं है, नदी नहीं है, तो किसकी पूजा करती है, नलों की पूजा होती है। तो ऐसे ही कुछ कस्टम्स होते हैं जो पानी से जुड़े हुए होते हैं। क्यों होते हैं? बिकॉज पानी की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। जैसे कि मैं हर क्लास में बोल रही हूँ जब से मैं ये चैप्टर स्टार्ट किया है कि जल है तो जीवन है, वही बात है, इसलिए उससे रिलेटेड कुछ कस्टम्स भी फॉलो होते हैं, ठीक है। अब इसी क्लास को अब स्टार्ट करते हैं हम इस क्लास के आज के टॉपिक्स के साथ। मेरा नाम है खुशी, पढ़ाती हूँ आपको क्लास 1 टू 5th EVS यानी कि Environmental Studies. फटाफट से स्टूडेंट्स अपनी बुक्स ओपन कर लीजिए जिससे वी कैन स्टार्ट।
बुक ओपन करके you have to open page number 56। Page number 56 you have to open. So आपके सामने ये पेज जो है ओपन हो जाएगा and we will start. Okay, तो चलो स्टार्ट करते हैं रीड करना। There are two old wells in the area where Punita lives. तो पुनीता जहाँ रहती थी, पुनीता कौन है? She is a girl जो जहाँ रहती थी, और दो वेल्स थे पुराने, ओल्ड वेल्स यानी पुराने वेल्स थे। कितने थे? दो थे। वेल यानी क्या होता है? कुआँ। कुआँ देखा है ना, ऐसा गोल सा होता है, गहराई में होता है, बहुत सारा पानी होता है उसमें। Her grandmother says that about 15-20 years ago there was water in these wells. तो ग्रैंडमदर यानी दादी या नानी, तो उनने क्या बोला ग्रैंडमदर ने कि 15 से 20 साल पहले, 15 से 20 साल पहले इस कुएँ में पानी हुआ करता था। The wells could have dried up because, अब फिर ऑब्वियसली हमारे दिमाग में क्या क्वेश्चन आएगा, फिर ये सूख कैसे गया, इतना सारा पानी कहाँ चला गया? तो उनने क्या बताया, कहाँ चला गया? Water is being pumped up from under the ground with the help of electric motors. आपने कई बार बहुत सारे घरों में, हो सकता है आपके घर में भी एक इलेक्ट्रिक मोटर हो जिसमें आप स्विच ऑन करते हो तो एकदम से पानी आने लगता है। कैसे आने लगता है? क्योंकि एक मोटर आपके घर में लगी हुई है, वो क्या करती है, वो पानी खींच लेती है तुरंत और आपके घर में दे देती है। तो ऐसे लोगों ने अपने अपने घरों में मो-, इलेक्ट्रिक मोटर लगा ली। इलेक्ट्रिक मोटर लगाने से वो पानी खींचने लगा और कुएँ का पानी जो है अंडरग्राउंड वाटर है वो भी खींच के आने लगा, तो वो कुआँ सूखने लगा। पहला रीज़न हुआ। दूसरा रीज़न क्या है? The lakes in which rain water use to collect are no longer there. जिस लेक्स, लेक्स यानी कि तालाब, जहाँ जो तालाब थे, जो जगह थी जहाँ पानी था, वहाँ पे क्या होने लगा कि बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स बन गई, चीज़ें बन गई, तो वो तालाब ख़त्म हो गए, तो वहाँ का पानी भी चला गया कि कुएँ में आ जाता तो वहाँ पे भी पानी नहीं है। The soil around trees parks is now covered with cement. और जो पार्क्स में सॉइल होती है, मिट्टी होती है, जो ट्रीज के पास होती है, अब वो भी नहीं है। क्यों? क्योंकि लोगों ने सीमेंटेड एरिया, आप लोगों को ऐसा लगता है ना कि रेत ना हो, इस पर अच्छे सीमेंटेड एरिया कर देते हैं, इसको अच्छा एरिया, तो आपने क्या किया, उस चीज़ को ख़त्म ही कर दिया, घास फूस सब ख़त्म हो गई, तो नेचुरल चीज़ें जो है वो ख़त्म होती गई और आर्टिफिशियल चीज़ों का ज़माना आ गया, आर्टिफिशियल चीज़ें आने लगी, तो उससे क्या हुआ, नेचुरल चीज़ों पे इफेक्ट आया। And is there some other reason for this, explain. और क्या रीज़न हो सकता है? मैं तो ये कहूँगी वेस्टेज ऑफ वाटर। आपने वेस्टेज किया, फिर Unuse of some resources, जैसे कि हमने देखा था प्रीवियस क्लासेस में कि क्या हुआ था कि हमने एक कुआँ था, जब एक जगह थी, कौन सी जगह थी वो, जोधपुर आई गेस। तो जोधपुर की जगह पे क्या हुआ था, एक कुआँ था वहाँ पे, और वहाँ पे क्या किया था लोगों ने, उस कुएँ को भूल गए थे, तो कचरा फेंका, कचरा फेंका, कचरा फेंका, वो कुएँ को भर दिया। फिर तो जब उन्हें पानी की ज़रूरत पड़ी तब उन्हें वो कुआँ याद आया। तो इस कारण से भी हम कुछ नेचुरल रिसोर्स का मिस यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे आप ये पॉइंट ये भी लिख सकते हो, Misuse of natural resources, misuse of natural resources. तो इस तरह से हम क्या करते हैं कि जो चीज़ें हैं उसको हम ख़राब कर देते हैं। जैसे कि आपने यहाँ देखा कि एक दो वेल थे जिसमें पानी हुआ करता था, पर हमने इलेक्ट्रिक मोटर्स का यूज़ करके लेक्स की जगहों पे बिल्डिंग्स बना के, ग्रीनरी को हटा के सीमेंटेड एरिया बना के हमने क्या किया है, हमने उन्हीं वेल्स को ख़त्म कर दिया है। ठीक है, so this is what written here, you need to read it once again और you will get the answers. हो सकता है आपको एक क्वेश्चन ही पूछ लिया जाए कि बताओ वेल्स ड्राइड अप क्यों होते हैं, तो these are the reasons for that. तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। ओके, चलो नेक्स्ट क्या है, एक देखो रीजन आपको यहाँ पे भी दिया है, apart from these reason given above there can be some other reasons also. Almost all the trees have been cut, the well is not being maintained. Maintain में तो मैं वही बोलती हूँ कि जो भूल गए थे, जैसा जोधपुर में हुआ था अभी ऑलरेडी डिस्कस्ड। ग्रीनरी जैसे मिस यूज़ कर दिया नेचुरल रिसोर्स को, हम ग्रीनरी को हटाते जा रहे हैं, उसके कारण भी बहुत इफेक्ट पड़ता है। अब आप बोलोगे कि मैम पानी का और पेड़ का क्या लेना देना है, तो स्टूडेंट्स जितनी भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं, जितनी भी हमारी नेचुरल चीज़ें हैं, उनका एक दूसरे से लेना देना होगा। अगर ग्रीनरी ख़त्म होगी तो एनिमल्स पे इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। अगर ग्रीनरी ख़त्म होगी तो हवा पे इफेक्ट पड़ेगा, अगर ग्रीनरी ख़त्म होगी तो पानी पे भी इफेक्ट पड़ेगा। तो अगर कोई भी हमारी नेचुरल रिसोर्सेज कम होती हैं तो उसका इफेक्ट दूसरी चीज़ों पे भी पड़ता है। सो, ये हम कह सकते हैं कि जो ट्रीज़ हैं वो कट करते जा रहे हैं, उसका भी एक रीज़न है कि पानी पे इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। For now till class 5th इतना आपको पता होना चाहिए, ठीक है।
चलो नेक्स्ट क्या है, let us see the difference different ways in which people manage water today. अब हम the story today में आ गए हैं जहाँ पे आपको अलग-अलग स्टोरीज पढ़ने को मिलेगी बच्चों की। तो वहाँ पर वो हम डिफरेंट डिफरेंट वेज पढ़ेंगे कि आज उनके घर में कैसे पानी मैनेज करते, कितना पानी आता है, पानी की कितनी दिक्कत है, कहाँ से पानी आता है, ये सब कुछ। ठीक है, सी पेज नंबर 57, अभी आपको पेज नंबर 57 निकालना है बुक का। ओके, और आपको उसमें क्या करना है, do you get water in your house by any of these ways, put a tick on that, and if you get water by some other way write in your notebook. तो आपको इनमें से जहाँ जिस तरीके से आपके घर में पानी आता है आपको वो टिक भी करना है, और अगर कोई भी नहीं है तो आपको अपना तरीका जैसे आता है वो आपको मेंशन करना है। ठीक है, तो हम, अ, ये जो ये तो है कि आपने मेंशन किया है, इसको हम बाद में पढ़ते हैं स्टूडेंट्स, पहले हम बच्चों का पढ़ ले कि कैसे क्या क्या चीज़ें लिखी है। ठीक है, देखो सबसे पहले एक छोटा सा बच्चा ब-, बना हुआ है जिसने चश्मा लगाया हुआ है। ठीक है, ये बच्चा बेचारा क्या कह रहा है, ये कह रहा है, ओहो, A Jal board water tanker comes to our colony twice a day. We have to stand in a long queue to get a water from the tanker. People at Timka have fight over water. तो ये देखो इसने क्या बताया, आपका ये जो पहला वाला बच्चा है वो ये बोल रहा है कि हमारे जल बोर्ड से, जल बोर्ड क्या है स्टूडेंट्स, जो जल बोर्ड है जो कि एक गवर्नमेंट के थ्रू वाटर सप्लाई करते हैं। क्या करते हैं, वाटर सप्लाई करते हैं। तो जो गवर्नमेंट हमें वाटर सप्लाई करती है वो किसके थ्रू करती है, जल बोर्ड के थ्रू करती है। ठीक है, तो यही चीज़ है, उसने बताया जल बोर्ड के, बट उनके घर में नल नहीं है। उनके घर में देखो पीछे देखोगे तो टैंकर आता है। टैंकर क्या होता है, एक गाड़ी होती है जो सी, जिसके पीछे से गोल सा सिलेंडर जैसा शेप का एक टैंकर होता है जिसमें ढेर सारा पानी भरा होता है और एक पाइप लगा होता है, बड़ा सा पाइप, छोटा मोटा पाइप नहीं, बहुत बड़ा सा पाइप। जिनने देखा होगा टैंकर वो समझ गए होंगे। तो वैसे ही उससे क्या होता है कि पानी चालू कर दो सब भर सकते हैं। तो वैसे ही वो बता रहा है कि उसकी कॉलोनी में दिन में दो बार वो टैंकर आता है पानी भरने के लिए, और सबके लिए वो दो ही बार आएगा, ऐसा नहीं कि आपके घर आएगा दो बार, पूरी कॉलोनी के लिए वो दो बार आता है। तो सब लोग क्या करते हैं, लाइन में खड़े हो जाते हैं कि हमें भी भरना है। और सोचो आप लेट हो जाओ तो क्या होगा, आपका नंबर ही नहीं आएगा, आप पानी ही नहीं भर पाओगे। तो ये प्रॉब्लम्स भी फेस करनी पड़ती है। अगर आप लाइन में खड़े हो, आपका नंबर नहीं आया तो हो सकता है उस दिन आपको पानी भी ना मिले, क्योंकि टैंकर का एक पर्टिकुलर टाइम होता है, वो उतनी देर के लिए आएगा, उसके बाद वो चला जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ होती है। तो इस पे क्या होता है, लड़ाई भी हो जाती है। क्यों? कई बार ऐसे हो जाता है, अरे मैं आगे खड़ा था, वो बोले नहीं नहीं मैं आगे खड़ा था, अरे नहीं मैं आगे खड़ा था, अरे आप कितनी बाल्टी भरोगे, चार भर ली, ऐसे करके लड़ाई हो जाती है। क्यों होती है? क्या मिलता है उनको लड़ाई करके? कुछ नहीं मिलता। पर क्या होता है, सबको पानी चाहिए और फिर लोगों को लगता है अरे हमें पानी कम मिलेगा, तो इसलिए सिर्फ इस कारण से, क्योंकि चीज़ कम मिलती है तो उसके लिए लड़ाई होती है। घर में आप मानो अगर एक ही टॉय आए तो आपके और आपके भाई बहन में लड़ाई होगी कि नहीं होगी कि ये टॉय मेरा है, ये टॉय मेरा है? अगर दो आएंगे तो नहीं होगी। तो अगर कोई भी चीज़ भरपूर आती है तो उसकी लड़ाई नहीं होती है, पर कोई भी चीज़ कम आएगी तो उस पर लड़ाई होगी, इसलिए वहाँ पे फाइट्स भी होती हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट में एक छोटी सी सुंदर सी बच्ची बनी हुई है, वो क्या कह रही है, We fill water from the well. The nearby well dried up a year ago. Now we have to walk far to reach their well. Uh, far to reach the other well. We are not allowed to take water from some of the well because of our caste. So ये एक अगेन प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है कि वो एक छोटे सी जगह में रहती है, तो छोटी जगह में क्या होता है कि उनको कुएं में पानी भरने जाना पड़ता है, खुद जाना पड़ता है। ठीक है, फिर उसने ये भी बताया कि जो हमारे घर के पास कुआं था वो सूख चुका है, यानी वहाँ का पानी ख़त्म हो चुका है, तो हमें दूर एक कुआं है वहाँ जाना पड़ता है। सोचो चल के जाते हैं, फिर पानी भर कर, भरा हुआ पानी, आप सोचो आप तो पानी भर के ला नहीं पाओगे, पर वो छोटी सी बच्ची पानी भर कर क्या करती है, अपने साथ कैरी कर कर घर तक लेकर जाती है। तो कितना मुश्किल है थोड़े से पानी के लिए। फिर आप सोचते हो अब पानी आ गया, अब और पानी के लिए वापस से जाना पड़ेगा, फिर भरना पड़ेगा, फिर चल के वापस आना पड़ेगा, कितना मुश्किल काम है। पर वो कितने मुश्किलों से पानी भरते हैं। और फिर उसने एक बहुत इम्पॉर्टेंट रीज़न भी बताया कि हमारी कॉलोनी में कुछ वेल से तो मैं पानी ही नहीं भर सकती। क्यों नहीं भर सकती? Because of our caste. Caste क्या होती है? जैसे कि कुछ लोग छोटी कास्ट के लोगों को माना जाता है कि ये कास्ट के लोग हमारे कुएं से पानी नहीं भरेंगे, वो बड़ी कास्ट के लोग हैं। तो ये क्या हो गया? भेदभाव। क्या हुआ? भेदभाव जो करते हैं कि ये छोटे लोग हैं, हम बड़े लोग हैं, हम अमीर लोग हैं, वो गरीब लोग हैं, तो उनको हमारे कुएं से पानी नहीं भरने देंगे। तो एक पानी जैसी बेसिक नेसेसिटी वाली चीज़ के लिए भी ये चीज़ उनके साथ किया जाता था। तो वो तो कुछ टाइम, कुछ वेल से तो पानी वो भर ही नहीं सकती थी। ओके, आप लोगों ने प्रॉपर पेज नंबर 57 निकाला है ना, उसी में से हमें रीड करते जाना है। नेक्स्ट एक और बच्ची है, उसने क्या लिखा है, we get water at our home from for half an hour, we fill this in the tank and to use all the day, some time it is dirty. तो वो क्या बोल रही है कि हमारे घर पानी आता है, रोज़ पानी आता है, कब कब, हाफ एन आवर के लिए, आधे घंटे के लिए घर में ही पानी आ जाता है, पर सिर्फ और सिर्फ आधे घंटे के लिए। और वो आधे घंटे में आप जितना पानी भर सकते हो भर लो, और फिर आपको पूरे दिन यूज़ करना है। पर फिर भी ये ठीक है कि पानी घर में आ रहा है और आप ही के घर में आ रहा है, किसी और के घर में भी नहीं, तो ये स-, फिर भी ठीक तरीका है। पर उसने एक चीज़ बताई कि समटाइम्स इट इज़ डर्टी। तो ऐसा आप लोग के साथ भी हुआ होगा कि कभी पानी बहुत गंदा आया होगा नल में, एकदम ब्राउन से कलर का मिट्टी वाला पानी जैसा लग रहा होगा। तो ये पानी कब गंदा आता है? जब कहीं की पाइपलाइन में कुछ गंदगी आ जाती है, क्योंकि पानी कैसे आएगा घर के अंदर? पाइपलाइन के थ्रू। तो पाइपलाइन अगर गंदी हो जाती है तो पानी भी गंदा आने लगता है और कई बार पानी की कमी के कारण पानी नीचे हिस्से का आता है तो वो गंदा ही होता है। तो ये प्रॉब्लम्स भी होती हैं फेस। नेक्स्ट क्या कह रही है? We get water for our taps all day long. फिर एक बच्ची ने बताया कि मेरे घर तो पूरे दिन पानी आता है, जब नल खोलो तब पानी आता है। तो ये क्या है? ये सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल चीज़ है। ऑब्वियसली अगर क्या इससे क्या और अच्छा क्या होगा कि हमारे घर में दिन भर पानी आए। तो हम अगर मोस्टली आप सब जो भी देख रहे हैं वीडियो, ज़्यादातर के घर में ऐसे ही पानी आता होगा कि जब नल खोलो तब पानी आ जाए। और फिर यहाँ पे एक बच्चा बैठा है, वो क्या कह रहा है? There is a hand pump nearby but the water that we get from it is salty, we have to buy water for drinking. तो एक हैंड पंप होगा, आपने हैंड पंप देखा होगा, मूवीज में भी देखा होगा, जहाँ पे पीछे एक कुछ चीज़ होती है जिसको आपको मूव करना पड़ता है, तो आगे से क्या होता है, पानी अपने आप आने लगता है। तो वो हैंड पंप में कहाँ का पानी आता है? बोरिंग का पानी आता है, नीचे का। और उस वो पानी थोड़ा खारा होता है, नमकीन होता है, तो वो पानी आप पी नहीं सकते, क्योंकि अगर आपने वो पानी पी लिया तो आप बीमार पड़ जाओगे, क्योंकि आप खारा पानी ज़्यादा टाइम तक नहीं पी सकते, आपकी हड्डियाँ जो है वो गलने लगेगी, आपको काफ़ी तरह की बीमारी हो सकती है। तो इसलिए उसने क्या बताया कि हम जो पानी पीते हैं, पीने का पानी हमें ख़रीदना पड़ता है, तो पानी के लिए भी उन्हें पैसे देकर उसे ख़रीदना पड़ता है, तब वो पानी पी सकते हैं। तो अगर जिसके पास कम पैसा होगा वो कम खरीद पाएगा और कम पानी पी पाएगा। और पानी क्या है? पानी की एक बेसिक नीड है, अगर वो भी कम पी पा रहे हैं तो फिर बहुत बड़ी दिक्कत है। फिर नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है we have put a pump directly in the Jal board, Jal board pipeline, now we don't have any problem. तो पंप क्या होता है कि हमने अगर कनेक्शन ले लिया जल बोर्ड से तो वहाँ से हमें कोई दिक्कत नहीं होगी, हमेशा पानी आएगा, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। नेक्स्ट बच्चा कह रहा है we have put a motor to a pump up the water from the borewell but there is there is no electricity, so what we do. तो उनने क्या बोला, अब देखो इस बच्चे ने तो बहुत अच्छा बात बोली कि मैंने इलेक्ट्रिक मोटर हमारे घर में लगी हुई है, जो underground water, you know underground हमारे जो हर ज़मीन के नीचे भी बहुत सारा क्या होता है, बहुत सारा पानी होता है ज़मीन के नीचे भी, बट ये पानी कैसे निकलता है, ऐसे नहीं निकल सकता ना, तो क्या करते हैं लोग बाग, लोग बाग लगाते हैं मोटर जो अंदर का पानी खींच कर हमें दे देती है। पर उस बच्चे ने क्या बोला कि मेरे यहाँ तो इलेक्ट्रिसिटी की दिक्कत है, लाइट ही नहीं रहती है, और इलेक्ट्रिक मोटर ऑब्वियसली किससे चलेगी, इलेक्ट्रिसिटी से चलेगी, और लाइट ही नहीं रहती है तो मोटर चल ही नहीं पाती है, मोटर नहीं चल पाती तो पानी नहीं आ पाता है। तो उसकी दिक्कत बेचारे बच्चे की अलग ही है कि सब कुछ इंतज़ाम तो है पर लाइट की दिक्कत है, तो पानी की दिक्कत होने लगी। और उसके बाद एक आंटी है, उनने क्या बताया, we get water from the canal itself.
कनाल क्या होती है बच्चों? कनाल होती है एक लहर, नहर बोला जाता है। ऐसी पतली सी नहर होती है जिसमें क्या होता है, पानी भरा हुआ होता है। तो ये पतली सी नहर रहती है, पानी भरा हुआ होता है, पतली सी बिल्कुल जैसे पतली सी गली होती है ना वैसी। तो वो बोल रहे हैं हम वहाँ से पानी ले आते हैं। तो यहाँ पे आपने अलग-अलग लोगों की कहानी सुनी कि कैसे उनके घर पानी आता है। This is how we get water. आपकी कहानी क्या है, आपके घर कैसे पानी आता है बताओ। ठीक है, चलो। तो ये जो कहानी थी अलग-अलग जिनके घरों से पानी आता था अलग-अलग तरीके से, आपने देखा बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करी। क्या-क्या प्रॉब्लम फेस करी? सबसे पहले तो ये प्रॉब्लम फेस करी कि कुछ जगहों पे कैसे आता है, टैंकर आता है, वो भी वंस और ट्वाइस इन अ डे। ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जिससे कि पानी की कमी दिखती है। नेक्स्ट बच्चे ने क्या बताया कि they they have to travel for water well. Well तक उनको क्या करना पड़ रहा था, ट्रैवल करके जाना पड़ा था, तब जाके उनको पानी मिलता था। और कास्ट सिस्टम के कारण, कास्ट सिस्टम के कारण वो हर एक जगह से पानी भी नहीं ले सकते थे। ठीक है, नेक्स्ट हमने क्या पढ़ा था, नेक्स्ट किसकी और क्या प्रॉब्लम देखी थी हमने स्टूडेंट्स, और देखी थी कई कई जगहों पे बहुत कम टाइम के लिए आता है। They get water only for half, half an hour, यानी सिर्फ आधे घंटे के लिए ही पानी आता है कई कई जगहों पर। और प्रॉब्लम हमने क्या पढ़ी थी, देखो बाकी तो सब अच्छा था, किसी घर पूरे दिन पानी आ रहा था। फिर एक दिन they, they need to purchase water because, because hand pump water is salty. तो सॉल्टी वाटर नहीं पी सकते, बीमार पड़ जाएँगे, तो उनको क्या करना पड़ता था, पानी खरीदना पड़ता था। फिर उनने बोला कि एक ने बताया कि they have no electricity, they have electricity problem.
सो, वो इलेक्ट्रिक मोटर यूज़ नहीं कर सकते। तो यही कुछ प्रॉब्लम्स हमने देखी थी, ठीक है, जो लोगों ने फेस करी, ठीक है। अगर आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो शॉर्ट फॉर्म्स में, ठीक है। नेक्स्ट चीज हम ये देखते हैं कि ये तो प्रॉब्लम फेस करी, अच्छा जो बच्चों ने क्या देखा कि अच्छा if they take a connection, they took connection from Jal board, तो जिनको जल बोर्ड से कनेक्शन मिल गया उनका सबसे अच्छा है। तो उसके कारण क्या होता है कि सबके घर इक्वली पानी आ जाता है, ठीक है। अब हमने एक, एक और था कि आपको एक्सप्लेन करना है कि आपके घर पे पानी कैसे आता है, तो उसके लिए हमने एक आंसर ऑलरेडी प्रिपेयर्ड है, यही आंसर आप लिख सकते हो। देखो कुछ जैसे कि we get water from Jal board, we have connected a motor with the supply line, so this helps us in storing water in the rooftop tank. तो आप रूफटॉप टैंक में भी वाटर स्टोर करके उसे यूज कर सकते हो काफी टाइम तक, और जब तक हो सकते कई दिन पानी ना आए तब भी आप यूज कर सकते हो। The slum area near my house gets water from a Jal board tanker with once which comes once in a week, once in a day. तो ये हमने अभी देखा था कि उसके यहाँ ट्वाइस इन अ डे आता है, यहाँ पे तो वंस इन अ डे ही आता है। In my grandfather's village there are some hand pumps which draw underground water, और I have seen some ladies in the village bringing water from the nearby canal. तो कैनाल अगेन नहर, ठीक है, कैनाल यानी नहर। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये तो हमने ऑलरेडी discuss करी हैं अभी आपके अलग-अलग स्टोरीज में। वैसे ही आपने, आप भी ये चार स्टोरीज डिफाइन कर सकते हो कि मेरे घर पे कैसे आता है, मेरे आसपास में एक छोटा एरिया है जहाँ पे थोड़े से गरीब लोग रहते हैं, उनके यहाँ पे पानी कैसे आता है। फिर आप बता सकते हो कि मेरे दादाजी के घर में कैसे आता था गाँव में, और वहाँ गाँव में और लोगों के घर कैसे आता था। तो ये चीज़ें आपने डिफाइन की है, so you can write this answer, ठीक है। और ये सिर्फ चैप्टर नहीं है student, this is a reality. ऐसे ही होता है, सबके घर में अलग-अलग तरीके से ही पानी आता है, जिसके जहाँ पर जैसी सुविधा हो। अगर हम अच्छी जगह रहते हैं, अच्छी सुविधाएँ हैं, तो हमारे यहाँ पानी जो है वो दिन रात आएगा। पर अगर हम कोई छोटी जगह पर रहते हैं जहाँ पानी की दिक्कत है, या राजस्थान जैसी जगह पर रहते हैं जहाँ पानी की हमेशा ही दिक्कत रहेगी, वहाँ पे ऐसे इश्यूज हमें फेस करने को मिलते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो इसी के साथ आज की क्लास खत्म होती है। आज की क्लास में हमने ये discuss किया कि पानी से रिलेटेड क्या-क्या प्रॉब्लम है और लोगों को क्या-क्या दिक्कतें आती हैं। ओके, बाकी आप सभी जानते हैं कि Magnet Brains पे आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक बिल्कुल free of cost quality education मिलती है।
इतना ही नहीं, अगर आप चाहते हैं स्टेट बोर्ड पढ़ना तो MP board, UP board, Bihar board, Rajasthan board, ये सारे बोर्ड आप पढ़ सकते हैं Magnet Brains हिंदी पर। इसके अलावा नोट्स भी चाहिए, बुक्स भी चाहिए तो वो भी अवेलेबल है, E-बुक्स और E-Notes, जिनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी दे दी गई है, तो वहाँ जाके भी आप चेक कर सकते हैं। All right students, next class में हम इसी चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे। So see you in the next class, till then stay tuned.